नमस्कार दोस्तों, राजनीति में आना चाहती हैं DeepikaPadukone, लेना चाहती हैं एक मंत्री पद। बॉलीवुड एक्ट्रेस deepika padukone आज नंबर वन एक्ट्रेस हैं। दीपिका की खूबसूरती के साथ साथ उनकी एक्टिंग का हर कोई दीवाना है। दीपिका जहां जाती हैं वहां सिर्फ उन्हीं के चर्चे होते हैं। बीते दिनों ही उन्होंने रणवीर सिंह से शादी कर अपना घर भी बसा लिया है। फिल्म पद्मावत से मोस्ट वैल्यूड सेलेब्स की लिस्ट में शामिल होने वाली deepika padukone अब हर किसी की फेवरेट बन चुकी हैं। हाल ही में दीपिका को लोकमत महाराष्ट्रियन के अवार्ड से भी नवाजा गया था। बॉलीवुड अभिनेत्री deepika padukone ने एक दिन पहले यानी कि रणवीर सिंह के बाथरूम सीक्रेट का खुलासा किया था। उसके तुरंत बाद उन्होंने अपने बारे में हैरान कर देने वाली बात कह डाली। दीपिका ने हाल ही में राजनीति ज्वाइन करने के सवाल पर अपने दिल की बात बता डाली है। उन्होंने फैंस को ये बताया है कि वह कौन से मंत्री पद लेना चाहती हैं। अक्सर हमने देखा है कि स्टार्स पॉलिटिक्स में आते रहते हैं। हाल ही में दीपिका से भी इस पर सवाल किया गया तो उन्होंने बड़ा ही मजेदार जवाब दिया है। इस इवेंट में जब दीपिका से ये पूछा गया क्या वो भी पॉलिटिक्स को ज्वाइन करना चाहती हैं, उनकी क्या सोच है इस पर, तो इस दीपिका ने बताया कि मुझे वैसे तो पॉलिटिक्स के बारे में ज्यादा नहीं पता है क्योंकि मुझे इसकी ज्यादा जानकारी नहीं है, लेकिन हाँ, अगर मैं इसे ज्वाइन करती हूँ तो मैं मिनिस्टर ऑफ स्वच्छ भारत बनना पसंद करूंगी। इतना ही नहीं, दीपिका ने यह भी बताया कि उन्हें सफाई से बहुत ज्यादा लगाव है। उन्होंने अपना एक किस्सा भी शेयर किया, यानी कि अपने फैंस के साथ। उन्होंने कहा कि वो बचपन में अपने दोस्तों के घर जाती थी और वहां जाकर सफाई करती थी। इसके बाद उनके दोस्त उनसे ज्यादा ही लगाव रखते थे और खूब ज्यादा अपने घर पर बुलाते थे क्योंकि वो सफाई करके जाती थी। मतलब कि दीपिका भी अगर पॉलिटिक्स में आती हैं तो वो देश में स्वच्छता पर बहुत ही ज्यादा ध्यान देंगी। अगर हम बात करें दीपिका की, वो सच में बहुत अच्छी एक्ट्रेस है, उनकी सोच पर सबको नाज है। बता दें कि दीपिका पिछले साल फिल्म पद्मावत में नजर आई थी। इसके बाद वो किसी फिल्म में नहीं दिखी है। हालांकि वो जल्द ही फिल्म छपाक में नजर आने वाली है। यह फिल्म जो होगी वो ऐसे विक्टिम लक्ष्मी पर आधारित होगी। फिल्म में दीपिका के साथ विक्रांत मैसी भी नजर आने वाले हैं। मेघना गुलजार की इस फिल्म की शूटिंग शुरू हो चुकी है। तो देखते हैं कि जब उनकी छपाक फिल्म आती है तो लोगों का दिल वो कितना ज्यादा जीत पाती हैं और एक सच्ची घटना को पर्दे पर कैसे उतारती हैं। अगर आप लोग भी एक्साइटेड हैं दीपिका की इस फिल्म के लिए तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। Thank you so much. Keep watching Todez for more news.